हेलो फ्रेंड्स, एक बार पुनः मैं अपने YouTube channel physics the real life में आपका स्वागत करता हूँ। जैसा कि आप व्हाइट बोर्ड पे देख पा रहे होंगे कि आज का जो मेरा टॉपिक है ये Network Analysis है, जो इसमें पहला लेक्चर में लेकर आया हूँ। Network Analysis B.Sc 1st year के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि B.Sc 1st year का एक ये चैप्टर भी है और इस चैप्टर को पढ़ने से पहले हमको कुछ प्रीलिम्स कॉन्सेप्ट की ज़रूरत होती है, जो जिसको बिना जाने हम लोग इस चैप्टर में आगे नहीं बढ़ पाते हैं, या कई बार कन्फ्यूजन हो जाती हैं कि नए नए जो वर्ड्स आ रहे हैं उनका मतलब क्या है। ठीक, तो जनरली Network Analysis में है क्या, पहले बता दूं मैं। Network Analysis में कोई भी एक कॉम्प्लिकेटेड electrical network है उसके हम लोग एनालिसिस करेंगे। एनालिसिस करने का मतलब उसके डिफरेंट पार्ट्स में हम लोग करंट की वैल्यू निकालेंगे, डिफरेंट कंपोनेंट्स में या डिफरेंट कंपोनेंट्स के अक्रॉस वोल्टेजेस की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, डिफरेंट नोड्स पे वोल्टेजेस की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। इस तरह से हम लोग अगर उसके हर एक पार्ट में करंट और वोल्टेज की वैल्यू निकाल पा रहे हैं, या करंट और वोल्टेज की वैल्यू पता हो उसके रेजिस्टेंस की वैल्यू निकालें, तो इसको हम लोग Network Analysis बोलते हैं। तो जनरली जो बेसिक फ़र्स्ट ईयर का ये पार्ट है, इसमें हम लोगों को करंट और वोल्टेज का ही कैलकुलेशन करना है, क्योंकि इसमें इम्पीडेंसेस या रेजिस्टेंसेस दिए रहते हैं। ठीक, तो देखिए सिंपली electrical network क्या होता है, तो समझ लीजिए कि कोई एक कॉम्प्लिकेटेड इलेक्ट्रिकल सर्किट है, उसी को हम लोग electrical network कहते हैं। अब कॉम्प्लिकेटेड इलेक्ट्रिकल सर्किट का मतलब क्या है, देखिए जैसा कि आप लोगों ने इंटरमीडिएट तक पढ़ा होगा, तो इंटरमीडिएट तक जो भी इलेक्ट्रिकल सर्किट्स होती थी उसको हम लोग सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन से सॉल्व करते थे। ठीक, जैसे इंटरमीडिएट में आप लोगों ने एक सिंपल सर्किट चैप्टर था, या ये कह सकते हैं कि करंट इलेक्ट्रिसिटी एक चैप्टर था, दोनों में ही हम लोग उसमें KVL और KCL का यूज करके कुछ क्वेश्चंस होते थे जिसमें KVL लगाते थे, बाकी मैक्सिमम में हम लोग KCL का यूज करते थे। और बहुत कुछ सर्किट्स को हम लोग जनरली ऐसे ही, जैसे कि आप लोग देखिए एक पहला सर्किट मैंने ले रखा है ये वाली, इस सर्किट में आप लोग ध्यान से देखेंगे तो इस सर्किट को बड़े इजीली हम लोग सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन सॉल्व कर सकते हैं। ठीक, सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन कहने का मतलब क्या है, यहाँ पे देखेंगे कि इन दो पॉइंट्स के बीच में ये दोनों रेजिस्टेंसेस पैरेलल में जुड़े हुए हैं। ठीक, अब पैरेलल कॉम्बिनेशन से इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाल लेंगे तो हमको यहाँ पे मिल जाएगा इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। अब देखेंगे कि फिर ये दो रेजिस्टेंसेस सीरीज में जुड़े होंगे और ये तीन रेजिस्टेंसेस सीरीज में जुड़े होंगे, इन तीनों को सीरीज में ले लेंगे, उसके बाद फिर इस रेजिस्टेंस के साथ में इनका जो इक्विवेलेंट आएगा इसके साथ पैरेलल में ले लेंगे। इसी तरह से फिर जो हमारा रिजल्टेंट आएगा उस रिजल्टेंट को इसके साथ सीरीज में ले लेंगे तो हमको इस टोटल नेटवर्क का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस पता चल जाएगा। इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस पता चलने के बाद अगर हमको वोल्टेज की वैल्यू पता हो, यानी कि जो बैटरी लगी हुई है उसका वोल्टेज पता हो, तो हम इसमें करंट की वैल्यू निकाल सकते हैं। अगर एक बार करंट की वैल्यू पता चल गई तो इसके डिफरेंट रेजिस्टेंसेस के अक्रॉस वोल्टेजेस की वैल्यू हम लोग निकाल पाएंगे, या डिफरेंट रेजिस्टेंसेस में करंट कितनी है ये निकाल पाएंगे। तो ये सारे कैलकुलेशंस हम लोग वहाँ कर पा रहे थे बड़े ईजिली।
लेकिन अगर इसी के साथ आप लोग ये दूसरे सर्किट को देखेंगे तो दूसरा सर्किट जो है ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। कॉम्प्लिकेटेड क्या है कि जैसे इसको हम लोग जनरली सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन का यूज करके हम लोग इसको सॉल्व कर पा रहे थे, इस सर्किट को आप लोग सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन का यूज करके सॉल्व नहीं कर पाएंगे। अगर इसको सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन का यूज करके सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं तो इसका मतलब क्या है कि इसको सॉल्व तो करना पड़ेगा, कहीं ना कहीं से हमको इलेक्ट्रिकल करंट्स और वोल्टेज की वैल्यू तो निकालनी पड़ेगी। इसके लिए हम लोग किरचॉफ्स के कुछ लॉज का यूज करते हैं, जैसे Kirchoffs current law पढ़े हुए हैं, Kirchoffs voltage law आप लोग पढ़े हुए हैं, उनका यूज करके और तब इस सर्किट को सॉल्व करेंगे। जहाँ भी हमको थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड नेटवर्क मिल जाता है तो उसी को हम लोग electrical network बोलते हैं, और ऐसे इलेक्ट्रिकल नेटवर्क्स में करंट और वोल्टेजेस की वैल्यू को कैलकुलेट करना ही Network Analysis कहते हैं। ठीक, ये ध्यान रखिएगा कि ये जो हमारा सर्किट है दूसरी वाली, इस दूसरे वाले सर्किट को ही लेकर के हम लोग आगे बढ़ेंगे, या इस टाइप की जो भी सर्किट्स होंगी उन सर्किट्स होंगी उन्हीं का हम लोग क्या करेंगे, एनालिसिस करेंगे। ठीक, अब Network Analysis जनरली होता क्या है, तो अगर आपको डेफिनेशन लिखी हो तो आप वीडियो पॉज करके यहाँ से लिख सकते हैं। देखिए, network analysis generally theoretical calculation of currents through any electrical component और voltage across various various elements is known as network analysis. मतलब कोई भी थ्योरेटिकल कैलकुलेशन कर रहा है जिससे कि हम लोग किसी भी नेटवर्क के डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट्स में करंट कैलकुलेट करें या डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट्स के अक्रॉस वोल्टेज कैलकुलेट करें, तो इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, Network Analysis. ठीक, तो कई बार ये पूछ लिया जाता है जनरली वाइवा के दौरान कि हाँ Network Analysis क्या होता है, नेटवर्क क्या होता है, Network Analysis क्या होता है, वाइवा के दौरान पूछ लिया जाता है। ये छोटे छोटे टर्म्स आपको पता होना चाहिए। अब Network Analysis की बात कर रहे हैं तो उसमें कुछ सर्किट्स Elements भी आएंगे। जैसे बेसिक फ़र्स्ट ईयर का जो पहला चैप्टर वो सर्किट एलिमेंट ही है। ठीक, तो सर्किट Elements चूंकि आप लोग बहुत सारे सर्किट Elements के बारे में पहले से पढ़ते चले आ रहे हैं, इसलिए मैंने उसको स्किप कर दिया। तो <clears throat> जैसे सर्किट Elements में आप लोगों ने रजिस्टर्स के बारे में पढ़ा होगा, कैपेसिटर्स के बारे में पढ़ा होगा, इंडक्टर्स के बारे में पढ़ा होगा, ट्रांजिस्टर्स के बारे में पढ़ा होगा, डायोड के बारे में पढ़ा होगा। तो ये सारे जो कंपोनेंट्स हैं जो कि इलेक्ट्रिकल सर्किट में यूज होते हैं, इन्हीं को हम लोग क्या बोलते हैं, सर्किट Elements. ठीक, तो इसमें देखिए सर्किट एलिमेंट की जो डेफिनेशन लिखी गई है ये भी ऑलमोस्ट ये लिखी गई है, elements which constitute an electrical circuit or network called electrical components या Elements भी कह सकते हैं। इसको इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स भी बोलते हैं, ध्यान रखिएगा। electrical Elements बोलेंगे चाहे इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स बोल सकते हैं। तो ये सारे के सारे क्या होंगे, इतने ऐसे सारे कंपोनेंट्स या Elements जो कि किसी electrical network को फॉर्म करने में यूज होते हैं उनको क्या बोलते हैं, electrical Elements या सर्किट Elements. इसी में <clears throat> स्विचेज आ जाती हैं, कीज आ जाती हैं, बहुत कुछ चीज़ें हैं। तो ये सब चीज़ें हैं। अभी और आगे बढ़ेंगे तो देखिए मैंने पहला जो लेक्चर रखा हुआ है सिर्फ और सिर्फ प्रीलिम्स कॉन्सेप्ट में रखा हुआ है, दूसरे लेक्चर से आपका कोर्स स्टार्ट हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। तो जल्द तुरंत ही मैं इसके बाद दूसरा लेक्चर भी दे दूंगा।
तो अब देखिए जैसे इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स की हम लोगों ने बात किया तो अब तक आप लोगों ने सिर्फ और सिर्फ कंपोनेंट के बारे में पढ़ा होगा, लेकिन अब बेसिक लेवल पे आके आप लोगों को इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स के टाइप भी पता करना पड़ेगा, यानी कितने टाइप के कंपोनेंट्स होते हैं या कितने टाइप के Elements होते हैं, जो सर्किट Elements हो कितने टाइप हो सकते हैं। तो देखिए सर्किट Elements जनरली दो टाइप के होते हैं, पहला होता है पैसिव एलिमेंट और दूसरा होता है एक्टिव Elements. ठीक, इसको थोड़ा सा गौर से देख लीजिएगा क्योंकि कई बार ये पूछा जाता है कि पैसिव Elements क्या होते हैं, एक्टिव Elements क्या होते हैं। ठीक, तो पैसिव Elements का मतलब सिंपल सा है कि जो सर्किट में पैसिवली पार्टिसिपेट करें। पैसिवली पार्टिसिपेट करने का मतलब क्या है कि जैसे हम लोगों ने सर्किट में लगा दिया, अब सर्किट में लगाने के बाद अगर उसका रेजिस्टेंस, जैसा रजिस्टर है एक पैसिव एलिमेंट है, अब रेजिस्टेंस अगर 10 किलो ओम है तो वो 10 किलो ओम ही रेजिस्टेंस हमेशा ऑफर करेगा, उसका रेजिस्टेंस चेंज नहीं हो सकता, अपने आप से वो कुछ भी बिहेवियर चेंज नहीं करेगा अपना। ठीक, तो इसमें देख सकते हैं। <coughs> दूसरा बात कहा जाता है कि कहीं कहीं डेफिनेशन में भी लिखा जाता है कि वो कोई जन, पावर जनरेट नहीं कर सकता। तो जनरली कोई भी इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट है तो पावर खुद से जनरेट नहीं कर सकता, ऐसा हो सकता है कि वो पावर को स्टोर किया हो उसी को रिलीज करे। ठीक, तो <coughs> जैसे और भी जैसे ट्रांजिस्टर्स हैं तो पावर्स को इंक्रीज करते हैं, इंक्रीज करने के लिए भी वो कहीं से पावर लेता है, वहाँ एनर्जी कंजर्वेशन लॉ फॉलो होती है, ये भी ध्यान रखिएगा। तो कोई भी electrical component single power generate नहीं करता एक्सेप्ट बैटरी, बैटरी या सेल हो या फिर कोई जनरेटर हो। ठीक, तो इसमें क्या है, यहाँ ध्यान रखिएगा कि an electrical component that does not generate power but instead dissipates, instead dissipates, stores and releases it। मतलब वो जो भी कंपोनेंट है वो पावर को जनरेट ना करे बल्कि उसको डिसिप्ट करे। डिसिप्ट का मतलब लॉस करे उसका, उसको स्टोर कर सकता है, रिलीज कर सकता है। ऐसे सारे कंपोनेंट्स को हम लोग क्या बोलेंगे, पैसिव कंपोनेंट्स। या जनरली आप सिंपल लैंग्वेज में बताना चाहें तो सिंपल लैंग्वेज में आप बता सकते हैं कि किसी भी सर्किट में कोई भी ऐसा एलिमेंट जिसमें इलेक्ट्रिकल करंट और वोल्टेज के चेंज के साथ उसका बिहेवियर चेंज ना हो। सिंपल सा लैंग्वेज में आप बता सकते हैं कि करंट और वोल्टेज की वैल्यू चेंज करने पर उस कंपोनेंट के बिहेवियर में चेंज ना आए तो उसको बोलेंगे पैसिव एलिमेंट। ठीक, अब पैसिव Elements में आते कौन कौन से हैं? पैसिव Elements में रेजिस्टेंस आ जाता है, कैपेसिटर आ जाता है, कॉइल्स आ जाती हैं, इंडक्टर्स हैं, ट्रांसफार्मर भी इसी में आ जाता है चूंकि इंडक्टर से ही मिला के ट्रांसफार्मर बना होता है। तो ये सारे कंपोनेंट्स क्या हैं, पैसिव कंपोनेंट्स हैं। इसमें करंट और वोल्टेज के चेंज होने से उनका बिहेवियर चेंज नहीं होता। ठीक, वो अपनी प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग आउटपुट देते रहेंगे, बिहेवियर चेंज नहीं करेंगे। इसी तरह से आगे जब हम बढ़ेंगे तो देखेंगे आप लोग एक्टिव कंपोनेंट्स। अब एक्टिव कंपोनेंट्स क्या होते हैं या एक्टिव Elements क्या होते हैं? एक्टिव Elements ऐसे सर्किट Elements होते हैं जो कि किसी भी सर्किट में एक्टिवली पार्टिसिपेट करें। एक्टिवली पार्टिसिपेट करने का मतलब क्या है, करंट और वोल्टेज के चेंज होने के साथ अपने बिहेवियर को चेंज कर लें। जैसे कि डायोड है, अब डायोड को अगर ध्यान से आप लोग देखेंगे, सिंपली आप लोग पढ़े होंगे।
तो ये डायोड का सर्किट सिंबल होता है। डायोड अगर है तो डायोड में जब तक 0.6 वोल्ट से कम वोल्टेज होता है तो ये बहुत हाई रेजिस्टेंस ऑफर करता है, यानी कि इसका जो रेजिस्टेंस होता है वो कुछ किलो ओम का कह सकते हैं होता है, होता, होता है, ठीक। लेकिन जैसे हम लोग वोल्टेज 0.6 वोल्ट से आगे बढ़ाते हैं तो इसका जो रेजिस्टेंस होता है वो घट करके कुछ ओम का हो जाता है, ठीक। कुछ ओम का होने का मतलब 10 ओम से लेकर के 50 ओम के करीब आ जाता है, इतना कम हो जाता है। तो इसका मतलब क्या है कि वोल्टेज के चेंज होने के साथ या करंट के चेंज होने के साथ इसका बिहेवियर खुद से ही चेंज हो रहा है, इसको कोई एक्सटर्नल एजेंसी चेंज नहीं कर रहा है, ऑटोमेटिक ही चेंज हो रहा है, ठीक। ये इसकी प्रॉपर्टी है कि अपने बिहेवियर को इतने वोल्टेज के बाद चेंज कर लेगा। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इस टाइप के कंपोनेंट्स को जो कि ऑटोमेटिक अपने बिहेवियर को चेंज करेंगे उसको बोलेंगे हम लोग एक्टिव Elements, ठीक। तो एक्टिव Elements में कौन कौन से आ जाएंगे, ध्यान से देख लीजिएगा। एक्टिव Elements में जो होंगे वो हमारे <coughs> डायोड आ जाएंगे, बैटरी आ जाएंगी। बैटरी में भी है कि अगर आप कंटिन्यू उससे करंट और वोल्टेज लेते हैं तो उसका पावर कम होता चला जाता है, ठीक। जनरेटर्स आ जाएंगे, ऑपरेशनल एम्पलीफायर्स आ जाएंगे। Operational amplifier generally B.Sc course में नहीं है, ए, कई जगहों पे B.Sc में पढ़ाया भी जाता है, लेकिन इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के कोर्स में नहीं है, ठीक। ट्रांजिस्टर्स आ जाते हैं, एससीआर आ जाते हैं। एससीआर है थोड़ा सा पढ़ना आप लोगों को B.Sc थर्ड ईयर में, ट्रांजिस्टर्स आपको पढ़ना है फ़र्स्ट ईयर में ही। ट्रांजिस्टर्स और डायोड्स के बारे में मोस्टली आप लोग पढ़ेंगे, ठीक। ये सारे जो कंपोनेंट्स हैं ये सारे के सारे एक्टिव कंपोनेंट्स हैं, ये सारे के सारे सर्किट में एक्टिवली पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक। ये भी ध्यान रखिएगा। अब इन्हीं कंपोनेंट्स के आधार पर कुछ सर्किट टाइप्स भी होती हैं, जैसे कि पैसिव नेटवर्क बोला जाता है, एक्टिव नेटवर्क बोला जाता है। अब पैसिव नेटवर्क एक्टिव नेटवर्क क्या होगा ये भी देख लीजिए। अगर कोई electrical network पैसिव सर्किट्स या पैसिव सर्किट Elements को सिर्फ कंटेन कर रहा है तो उसको हम लोग पैसिव नेटवर्क बोलते हैं। मतलब कोई सर्किट है जिसमें रजिस्टर्स लगे हों, कैपेसिटर्स लगे हों, इंडक्टर्स लगे हों, बट कोई भी कंपोनेंट जो एक्टिव कंपोनेंट हो ना लगा हो, ठीक, तो उसको बोलेंगे पैसिव नेटवर्क, ठीक। दूसरा होता है एक्टिव नेटवर्क। एक्टिव नेटवर्क में क्या होगा, ऐसे नेटवर्क्स जिनमें एक्टिव कंपोनेंट्स लगे हों। अब एक्टिव कंपोनेंट्स लगे हों तो वहाँ पैसिव कंपोनेंट्स भी लगे होंगे, ऐसा नहीं है कि पैसिव कंपोनेंट नहीं लगे होंगे। तो <clears throat> इसमें क्या होगा, जैसे बैटरी लगा दिया, डायोड्स लगे हुए हैं तो डायोड्स के साथ रजिस्टर भी लगा होगा, ट्रांजिस्टर लगा दिया तो उसके साथ भी रजिस्टर लगा होगा, एनर्जी सोर्सेस हैं। तो ऐसे जितने भी नेटवर्क होंगे या जितने भी सर्किट्स होंगे जिनमें कोई एक्टिव कंपोनेंट लगा हो, ठीक, उसको क्या बोलेंगे, एक्टिव नेटवर्क। इन दो नेटवर्क्स के बाद, एक्टिव नेटवर्क और पैसिव नेटवर्क के बाद एक और नेटवर्क आता है जिसको हम लोग लीनियर नेटवर्क बोलते हैं। इसको ध्यान से देख लीजिए। अब लीनियर नेटवर्क्स क्या होते हैं, <clears throat> अब कोई भी, जैसे कि आप लोग अभी मैंने पीछे बताया कि कोई भी सर्किट होगी कॉम्प्लिकेटेड सर्किट, तो उसको सॉल्व करने के लिए हम लोग KVL या KCL का यूज करेंगे, ठीक। Kirchoffs voltage law या Kirchoffs current law. अब Kirchoffs voltage law, Kirchoffs current law को यूज करने के बाद होता क्या है कि किसी भी KVL या किसी, अभी मैं नीचे बताता हूँ KVL और KCL कैसे यूज करते हैं, तो वहाँ पे जब आप लोग KVL या KCL अप्लाई करते हैं हमको लीनियर इक्वेशंस मिलते हैं। तो अगर किसी भी सर्किट को सॉल्व करने के दौरान उसके हर एक नोड के करस्पॉन्डिंग या हर एक मेश के करस्पॉन्डिंग, जो मैं वर्ड्स यूज कर रहा हूँ अभी आगे बता रहा हूँ क्या क्या है नोड और मेश, तो उसके करस्पॉन्डिंग अगर लीनियर इक्वेशंस मिल रहे हैं तो ऐसे सर्किट्स को हम लोग लीनियर सर्किट्स बोलते हैं या लीनियर नेटवर्क बोलते हैं, ठीक। यानी कि कोई भी electrical network जिसको सॉल्व करने के लिए लीनियर इक्वेशंस का यूज किया जा रहा है उनको हम लोग क्या बोलेंगे, लीनियर नेटवर्क्स। ये भी ध्यान रखिएगा। तो ये डिफिनीशन सारा कुछ मैंने लिख रखा है ताकि आप, आपके लिए ईजी हो जाए। आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके लिख सकते हैं। मैं जो बता रहा हूँ एक जनरल लैंग्वेज में बता रहा हूँ, उसी चीज़ को मैंने लिख रखा है, ठीक, एक प्रॉपर लैंग्वेज में लिखा गया है। आगे देखिए, <clears throat> अब जब हम लोग Network Analysis की बात करेंगे तो उसमें कुछ टर्म्स भी आएंगे, उन टर्म्स के भी बारे में जानना होगा जिसको हम बार बार डिस्कस करेंगे बीच बीच में। तो जैसे बेसिक टर्म्स में पहला जो टर्म्स है वो है ब्रांच। अब ब्रांच क्या होता है, देखिए जब भी कोई भी इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट किसी दो पॉइंट्स के बीच में लगाया जाता है, जैसे कोई दो पॉइंट है हमारे पास, बीच में कोई कंपोनेंट लगा लिया मैंने, तो इसको हम लोग ब्रांच बोल देते हैं। जैसे एक रजिस्टर मैंने लगा दिया तो ये एक अकेला ब्रांच हो गया, ठीक। अब इसके आगे कुछ और लगा होगा तो ये एक दूसरा ब्रांच हो जाएगा, इधर कुछ और लगा दिया तो ये एक तीसरा ब्रांच हो जाएगा, ठीक। तो ये जो इंडिविजुअली हम लोग, जैसे मैं कलर चेंज कर लेता हूँ थोड़ा सा, जैसे ये इंडिविजुअली एक कंपोनेंट मैंने लगाया, यहाँ हो सकता है कि रजिस्टर के साथ कैपेसिटर भी लगा हो यहाँ पे, तो ये एक दूसरा ब्रांच हो जाएगा, ये एक तीसरा ब्रांच हो जाएगा, ठीक। <clears throat> तो अब देखिए इसी चीज़ को मैंने डिफिनेशन में लिख रखा है, सिंगली सिंपली समझ लीजिएगा कि ये जितने भी एक एक ब्रांचेज में जो भी कंपोनेंट्स लगे होंगे सारे सारे सीरीज में लगे होंगे। जैसे आप मैंने बताया कि ये कैपेसिटर लगा है, रजिस्टर लगा हुआ है, दो पॉइंट्स के बीच में दोनों सीरीज में लगे हुए हैं, ठीक। तो <clears throat> एक साथ सीरीज में लगे हुए जितने भी कंपोनेंट्स होंगे दो पॉइंट्स के बीच में, उनको हम लोग ब्रांच बोल देंगे, ठीक। तो पूरे के पूरे इस दो पॉइंट्स के लाइन को हम लोग ब्रांच बोल रहे हैं, ध्यान रखिएगा। अभी इसी चीज़ का डेफिनेशन ऊपर मैंने लिख रखा है, a group of circuit elements connected in series and having two terminals for connections is called a branch, ठीक। तो एक दो जो दो टर्मिनल्स की बात की जाए दो पॉइंट्स हैं और उनके बीच में जितने भी कंपोनेंट लगे हों सीरीज में लगे होंगे, तो सिंगल ब्रांच क्रिएट करेंगे, ठीक। अब देखिए यहाँ पे जो नीचे फिगर दिख रहा है, इस फिगर को मैंने इसीलिए लगा रखा था कि ताकि आप लोगों को इजीली समझाया जा सके कि ब्रांच होता क्या है, ठीक। अब <clears throat> यहाँ देखिए, यहाँ ये दो पॉइंट्स हैं, ये पहला पॉइंट है, दूसरा पॉइंट है। इन दोनों पॉइंट्स के बीच में देखेंगे ध्यान से तो ये एक कंपोनेंट लगा हुआ है, ये एक ब्रांच है, ठीक। यहाँ से यहाँ के बीच में कोई कंपोनेंट नहीं है तो इसको ब्रांच नहीं बोलेंगे। लेकिन यहाँ और यहाँ के बीच में तो कोई कंपोनेंट लगा हुआ है, एक रजिस्टर लगा हुआ है, तो इसको भी हम लोग एक ब्रांच बोल देंगे। यहाँ से यहाँ तक जुड़ा हुआ है तो ये एक अलग ब्रांच है, ठीक। अब ये दोनों ब्रांचेज एक ही पॉइंट पे जुड़े हुए हैं, ध्यान दीजिएगा। ये दोनों ब्रांचेज, जैसे कि ये मान लीजिए पहला ब्रांच हो गया, दूसरा ब्रांच है, ये तीसरा ब्रांच हो गया, ये तीनों ब्रांचेज एक ही पॉइंट पे जुड़ी हुई हैं। एक चीज़ को भी यहाँ क्लियर कर लीजिएगा, ये तीनों ब्रांचेज यहाँ एक ही पॉइंट पे जुड़ी हुई है जो मैं ब्लू कलर से मार्क कर रहा हूँ। अब नीचे जो है यहाँ पे देखिए दो पॉइंट्स हैं, लेकिन इन दो पॉइंट्स को हम लोग ब्रांच नहीं बोलेंगे क्योंकि इनके बीच में कोई कंपोनेंट नहीं लगा हुआ है, ये भी ध्यान रखिएगा। दोनों पॉइंट्स के बीच में कोई ना कोई कंपोनेंट कंपोनेंट लगा होना चाहिए, तभी हम उसको ब्रांच बोलेंगे। अब यहाँ से यहाँ तक जो लाइन है, देखिए इसको ध्यान से, इसको भी ब्रांच नहीं बोलेंगे क्योंकि यहाँ से यहाँ तक बिल्कुल क्या है, ओपन लाइन है, एक ही वायर है, इस जनरली कोई इसमें कंपोनेंट नहीं लगा हुआ है। इधर देखिए एक एनर्जी सोर्स लगा हुआ है इन दो पॉइंट्स के बीच में, इसको भी एक ब्रांच बोल देंगे। तो ये डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेज हैं जो कि किसी नोड्स पे आके जुड़ रही हैं। अब आगे नोड्स क्या होता है, ठीक, <clears throat> ब्रांच तो आपको समझ में आ गया होगा। कोई भी एक सिंगल लाइन ब्रांच होती है, सिंपल सा ध्यान दीजिएगा। सिंगल लाइन ब्रांच होने के बाद अब नोड की बात आएगी। नोड क्या होगा? अब <clears throat> नोड में कहा जाता है कि अगर कहीं पर भी दो ब्रांचेज, ठीक, ध्यान से सुनिएगा, दो ब्रांचेज या दो से अधिक ब्रांचेज किसी एक पॉइंट पे आके मिल रहे हैं तो उसको हम लोग नोड बोलते हैं। जैसे इसी फिगर में देख लीजिए ऊपर वाले में ही, तो ये जो हमारा पॉइंट है, जनरली जो हमारा ये पॉइंट है, यहाँ पे देखेंगे तो एक ब्रांच ये है, दूसरा ब्रांच ये है, तीसरा ब्रांच ये है, ये तीनों के तीनों एक ही पॉइंट पे आके जुड़े हुए हैं। तो ऐसे पॉइंट जहाँ पे दो या दो से अधिक ब्रांचेज जुड़ी हुई होती हैं उसको हम लोग नोड बोलते हैं, ठीक। इस नोड को ही हम लोग जंक्शन भी बोलेंगे, ब्रांच पॉइंट भी बोलेंगे या वर्टेक्स भी बोलते हैं इसको। ध्यान रखिएगा, ये कई नाम है इसके, तो अलग अलग बुक्स में डिफरेंट डिफरेंट नाम यूज किए जाते हैं। तो अगर किसी एक ही पॉइंट पे दो या दो से अधिक ब्रांचेज मिल रही हों तो उनको क्या बोलेंगे, नोड, ठीक। अब इसको कई नाम से जाना जाता है, नाम से मैंने बता दिया, इसको हम लोग नोड कहेंगे, ब्रांच पॉइंट कहेंगे, जंक्शन कहेंगे या वर्टेक्स कहेंगे। तो डिफरेंट डिफरेंट बुक्स में डिफरेंट डिफरेंट नाम मिल सकते हैं, ध्यान रखिएगा। ये सारे के सारे एक ही चीज़ होते हैं। अब <clears throat> ब्रांच के बाद जो हमारा तीसरा पॉइंट आएगा वो होता है लूप। लूप क्या होता है, तो देखिए, अब <clears throat> कोई भी सेट है जो कि कई सारे ब्रांचेज को कंटेन किए हुए हो और ब्रांचेज को कंटेन करने के साथ एक क्लोज्ड पाथ फॉर्म कर रहा हो, उसको हम लोग लूप बोल देते हैं, ठीक। यानी सेट ऑफ ब्रांचेज होगा जो कि एक क्लोज्ड पाथ फॉर्म कर रहा होगा, तो उसको हम लोग लूप बोल देंगे। अब क्लोज्ड पाथ में कोई भी क्लोज्ड पाथ हो सकता है, अभी आगे मैं बताता हूँ, दिखाता हूँ इसको। उसके बाद दूसरा नाम आता है मेश। जनरली कोई बुक्स में लूप और मेश को एक ही चीज़ मान लिया गया है, खैर बहुत माइनर डिफरेंस है तो एक मान भी सकते हैं, ठीक। तो कई बुक्स में एक ही मान लिया गया है। लूप और मेश में एक बेसिक डिफरेंस होता है। जो मेश होता है वो कह सकते हो सबसे, कह सकते हैं आप कि सबसे छोटा लूप होता है ये, ठीक। यानी जो लूप हो, एक सबसे छोटा लूप जिसको और उससे छोटे लूप में डिवाइड नहीं कर सकते, उसको बोलते हैं मेश। यानी जो सबसे छोटी यूनिट होगी उसको मेश बोलेंगे, उससे बड़ी होगी लूप, ठीक। तो एक लूप में दो मेशेस हो सकते हैं, तीन मेशेस हो सकते हैं, लेकिन एक मेश में लूप, नंबर ऑफ लूप्स नहीं हो सकते, ठीक, ये ध्यान रखिएगा। तो कह सकते हैं कि सबसे छोटा लूप बनेगा उसी को हम लोग मेश बोलेंगे। तो इसीलिए कई बुक्स में ये दोनों को सेम मान लिया गया है, ठीक। बहुत माइनर डिफरेंस है, जो इंजीनियरिंग वाले स्टूडेंट है वही बता पाएंगे ये सब डिफरेंस होता है, ठीक। अब देखिए <clears throat> लूप और मेश को कैसे हम लोग आइडेंटिफाई करें, तो देखिए मैं थोड़ा सा नीचे वाले चलता हूँ और आपको ये एक सर्किट है, ठीक। अब इस सर्किट में <clears throat> ध्यान से देखिए, इसमें नोड्स कितने बन रहे हैं। एक नोड ये है हमारा, ठीक, दूसरा नोड ये है हमारा, तीसरा नोड ये है, ठीक। अब तीसरा नोड यहाँ पे मैं क्यों बोल रहा हूँ, इसको नोड मैं क्यों नहीं मान रहा हूँ, देखिए यहाँ से और यहाँ के बीच में पूरे में यहाँ से यहाँ तक एक ही कंपोनेंट जुड़ा हुआ है जो आर थ्री और आर फोर है, तो इसको हम नोड नहीं मान सकते। इसमें जनरली नोड कितने हुए, इसमें से एक मैं हटा रहा हूँ। जनरली इसमें जो नोड होंगे वो तीन ही होंगे। पहला नोड ये हो गया जहाँ पे दो कंपोनेंट्स जुड़े हुए हैं, दूसरा ये हो गया जहाँ पे तीन कंपोनेंट्स जुड़े हुए हैं, तीसरा ये हो गया, ठीक। तो यहाँ पे तीन नोड्स हैं, ध्यान से देख लीजिएगा नोड्स को आइडेंटिफाई करने का तरीका। इसको हम लोग नोड नहीं मानेंगे, क्यों नहीं मान रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे कुछ नहीं जुड़ा हुआ है। अगर इस बीच में कुछ जुड़ा होगा तो इसको भी नोड मान लेते हैं हम लोग, लेकिन यहाँ पे कुछ नहीं जुड़ा हुआ है, ये यहाँ से यहाँ तक एक ही वायर है, तो इसको हम लोग नोड नहीं मानते। अब देखिए थोड़ा सा और आगे चलेंगे तो अब इसमें लूप्स की संख्या देखेंगे, लूप्स कितने हैं। देखिए इसमें एक क्लोज लूप, जैसे ब्रांचेज तो हो गई, एक ब्रांच हो गया, दो ब्रांच हो गया, ये दोनों ब्रांचेज मिलके एक क्लोज लूप फॉर्म कर रही है यहाँ से देखेंगे ध्यान से तो, ठीक। इसी तरह से आप देखेंगे तो दूसरा जो है ये एक ब्रांच ये हो गया, दूसरा ब्रांच ये हो गया, ये दोनों मिलकर के एक क्लोज लूप फॉर्म कर रही हैं, ठीक। ये दो क्लोज लूप्स होंगे। दो क्लोज लूप्स के सिवा जो तीसरा है, जो मैं येलो कलर से मार्क करने जा रहा हूँ, हमारा एक क्लोज लूप ये भी फॉर्म हो रहा है, पूरा यहाँ से घूमते हुए ये ऐसे आकर के ये भी एक लूप फॉर्म हो रहा है, ठीक। तो ये तीसरा क्लोज लूप हो गया। तो इसमें जो नंबर ऑफ लूप्स हैं वो तीन है, ध्यान रखिएगा। ये पहला जो मेश वन लिखा गया है, ये ब्लू से मैंने मार्क किया हुआ है, ये पहला लूप हो गया।
ये दूसरा लूप हो गया, और ये पूरा यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो येलो से मैंने मार्क किया हुआ है ये भी एक लूप बन रहा है, तो इसको हम लोग तीसरा लूप बोलेंगे। इसमें नंबर ऑफ लूप्स तीन है, ठीक। अब मैसेज कितने होंगे इसमें? मैसेज इसमें सिर्फ दो होंगे। देखिए अब इसमें से पहला मैश ये है जो दिखा रखा है इसने, दूसरा मैश ये है, इसमें दो ही मैसेज हैं। इसमें लूप नंबर ऑफ लूप्स तीन है बट मैसेज कितने हैं, दो हैं। तो जनरली हम लोग नेक्स्ट सेक्शन में जब नेक्स्ट लेक्चर देखेंगे तो उसमें हम लोग बात करेंगे मेश एनालिसिस की और दूसरे की बात करेंगे नोडल एनालिसिस की, ठीक। तो मेश एनालिसिस का मतलब क्या है, सबसे छोटी यूनिट का ही एनालिसिस हम लोग करेंगे इसमें कि जैसे कि किसी एक मेश की बात करेंगे या किसी एक लूप की बात करेंगे। तो लूप की बात करेंगे तो लूप में जनरली पूरा एक लूप आता है, इस लूप की बात नहीं करेंगे हम लोग, जनरली मेशेस की ही बात करेंगे, ठीक। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो यहाँ से आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि इसमें लूप्स कितने होंगे, मेशेस कितनी होंगी, ठीक, नोड्स कितने होंगे, ये भी पता कर सकते हैं। अब <clears throat> Network Analysis में जब हम आगे बढ़ेंगे तो Network Analysis करने के लिए सबसे बड़े जरूरी काम है कि हमको kirchoffs laws पता होने चाहिए। किरचॉफ्स लॉ में क्या है, जैसे किरचॉफ का पूरा नाम क्या था ये भी जान लीजिए, गुस्ताव रॉबर्ट किरचॉफ इनका पूरा नाम था, ठीक। उन्होंने दो लॉ दिए हुए थे। अब दो लॉ में कौन कौन सा लॉ था, तो पहला है Kirchoffs current law, ठीक, ये देखिए ध्यान से, पहला Kirchoffs current law है। Kirchoffs current law क्या बताता है, algebraic sum of electrical current at any node of electrical network is equal to zero, ठीक। मतलब क्या है अलजेब्रिक सम कहने का मतलब क्या है, एक चीज ध्यान रखिएगा, यहाँ पे हम लोग अलजेब्रिक सम ले रहे हैं, मतलब यहाँ पे डायरेक्शन को कंसीडर करेंगे बट करंट वेक्टर क्वांटिटी नहीं होती है, ध्यान रखिएगा। करंट एक स्केलर क्वांटिटी है। अपने कन्वीनियंस के लिए या फिर कैलकुलेशन के लिए हम लोग क्या करते हैं, डायरेक्शन को एज्यूम कर लेते हैं। तो <clears throat> ये चीज़ कंसर्न कंफर्म रखिएगा कि इसमें ये करंट वेक्टर क्वांटिटी नहीं है। तो यहाँ पे हम लोग अलजेब्रिक सम ले रहे हैं, तो कहने का मतलब क्या है इस पूरे सेंटेंस का कि कोई भी अगर एक नोड है या कोई भी एक जंक्शन है तो उस जंक्शन पे आने वाले सभी धाराओं का योग जो होगा हमेशा क्या होगा, बीजगणित योग बोलते हैं जनरली हिंदी में, ठीक, उसको अलजेब्रिक सम बोलते हैं। उसको जो सम होगा वो हमेशा जीरो होगा। मतलब इसी को दूसरे लैंग्वेज में भी कह सकते हैं कि किसी भी एक जंक्शन पे आने वाली सारी धाराओं का योग जो होता है वो वहाँ से दूर जाने वाली सारी धाराओं के योग के बराबर होता है, ठीक। मतलब <clears throat> क्या है, जितनी करंट्स नोड की तरफ अप्रोच करेंगी उनका सम यानी टोटल करंट्स का सम वहाँ से दूर जाने वाली जो करंट्स होंगी उसके सम के बराबर होगा, ये भी कह सकते हैं आप लोग। तो जनरली इसको जो मैथमेटिकल फॉर्म में लिखा जाता है तो summation N I N equals to zero लिख दिया जाता है, ठीक। तो summation N I equal to zero भी लिख सकते हैं या फिर इसको चाहें तो आप लोग <clears throat> दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं, currents going towards the node and currents going away from the node, दोनों को इक्वल कर सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं आप लोग, ठीक।
अब आगे बढ़ते हैं, देखिए इसमें से कहीं भी कोई भी नेटवर्क दिया हुआ है तो उसमें हम लोग Kirchoffs current law लगाते कैसे हैं, ठीक। इसमें थोड़ा सा साइन कन्वेंशन की बात आते हैं कि साइन कन्वेंशन हम लोग कैसे एज्यूम करेंगे। तो देखिए कोई भी करंट जो नोड की तरफ, यहाँ पे एक ये नोड है, कोई भी करंट जो नोड की तरफ अप्रोच कर रही होती है उसको हम लोग पॉजिटिव लेते हैं। जैसे ये नोड की तरफ अप्रोच कर रही है, नोड की तरफ अप्रोच कर रही है, ये नोड की तरफ अप्रोच कर रही है, तो इनको पॉजिटिव साइन के साथ लिखा जाएगा। जो वहाँ से दूर जा रहे हैं तो उसको निगेटिव साइन के साथ लिखते हैं, ठीक। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा साइन कन्वेंशन कि करंट नोड की तरफ जो अप्रोच कर रही होगी उसको पॉजिटिव साइन के साथ लिखेंगे, अगर अप्रोच नहीं कर रही हो तो क्या मतलब उसको निगेटिव साइन के साथ लिखेंगे, वहाँ से दूर जा रही होंगी तो। इसके साथ एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, करंट हमेशा हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ मूव करती है। इलेक्ट्रिकल करंट की बात मैं कर रहा हूँ, ठीक। करंट्स भी कई टाइप की होती हैं, आगे वीडियो लेक्चर्स में आपको पता चलेगा। तो मैं यहाँ पे इलेक्ट्रिकल करंट की बात कर रहा हूँ, higher potential level to lower potential level हमेशा करंट मूव करती है। तो अभी मैं जब नोडल एनालिसिस बताऊंगा तो नोडल एनालिसिस में आप लोग देखेंगे कि हमेशा हम लोग करंट कहाँ से फ्लो कराएंगे, हायर पोटेंशियल लेवल से, यानी कि बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से बैटरी के निगेटिव टर्मिनल की तरफ करंट फ्लो कराएंगे हम लोग, ठीक। अब अगर इसमें हमको Kirchoffs current law इस नोड पे लगाना हो तो क्या करेंगे, देखिए I one इधर आ रही है, I three आ रही है, आई फोर आ रही है, तो हम लोग क्या लिखेंगे, plus I one plus I three plus I four minus I five minus I two is equal to zero, ठीक। यानी इन सारे का सम क्या होगा, अलजेब्रिक सम जीरो हो जाएगा। या इसी चीज़ को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, यही इसी इक्वेशन से आप लोग ला सकते हैं, I one plus I three plus I four जो होगा वो किसके बराबर हो जाएगा, I two plus I five के बराबर। तो यहाँ से आप लोग देख सकते हैं कि जो हमारा करंट नोड की तरफ अप्रोच कर रही है उसका सम और जो नोड से अवे जा रहे हैं उनका सम बराबर आ रहा है, ठीक। तो ये हमारा किरचॉफ्स का वोल्ट करंट नियम होता है, Kirchoffs current law होता है। इसको अप्लाई करने का तरीका होता है, तो कहीं भी नोड पे हम लोग अप्लाई करेंगे तो इसी तरह से अप्लाई करेंगे। आप लोग इंटरमीडिएट में पढ़े भी होंगे, थोड़ा सा इसको और एक्सप्लोर कर लीजिएगा तो ज़्यादा बेहतर होगा, ठीक। और आगे बढ़ते हैं, एक चीज़ और बता दें कि यहाँ पे जो Kirchoffs current law है वो law of conservation of charge पे काम करता है। मतलब किसी भी समय किसी नोड पर आने वाला जो चार्ज होगा और वहाँ से दूर जाने वाला जो चार्ज होगा उसका अमाउंट हमेशा सेम रहेगा। यानी कह सकते हैं कि चार्ज किसी भी पॉइंट पे स्टेबल नहीं रहेगा, ठीक। अब इसी चीज़ को मैंने नोट में लिख रखा है, आप लोग चाहें तो लिख सकते हैं इसको कि Kirchoffs current law जो है वो कंजर्वेशन ऑफ चार्ज को फॉलो करता है, ठीक। और उसको किसी भी एक पॉइंट पे स्टोर नहीं किया जा सकता, उसका मतलब इसे सिंपल है। आगे बढ़ते हैं और तो देखेंगे आप लोग Kirchoffs voltage law. अब Kirchoffs voltage law क्या होता है? Kirchoffs voltage law लगाने में लोगों को बहुत दिक्कत होती है, कई लोगों को बहुत दिक्कत है, तो इसमें <clears throat> ध्यान से देख लीजिएगा। Kirchoffs voltage law में भी डेफिनेशन ऑलमोस्ट सेम ही है, algebraic sum of voltage across various parts of a mesh is equal to zero, ठीक। वेरियस पार्ट्स कहें या वेरियस Elements कह सकते हैं या वेरियस कंपोनेंट भी कह सकते हैं। कोई भी एक कंपोनेंट होगा तो उसके अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप कितना है उस वोल्टेज को हम लोग लिख लेते हैं, ठीक।
तो सारे वोल्टेज का सम जो होगा एल्जेब्रिक सम हमेशा क्या होगा, जीरो होगा। तो यहाँ पे V N summation V N equals to zero कर लेते हैं। अब साइन कन्वेंशन की बात यहाँ भी आती है कि हम लोग साइन कन्वेंशन कैसे अप्लाई करेंगे यहाँ पे किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ में। तो इसमें सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है लड़कों किधर से किधर लें। तो देखिए जनरली मैंने अभी बताया कि जो वोल्ट जो करंट है हमारा हमेशा पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल की तरफ फ्लो करती है, ठीक। पॉजिटिव से इधर जाएगी, इधर जाएगी और इधर से फ्लो करते हुए नेगेटिव में आ जाएगी, ठीक। अब देखिए जब करंट जिस डायरेक्शन से किसी भी कंपोनेंट में इंटर करेगी उसको हम लोग हमेशा पॉजिटिव डायरेक्शन अज्यूम करेंगे। जैसे यहाँ पे लिया गया है, ये पॉजिटिव डायरेक्शन लिया गया है, जिधर से बाहर निकलेगी उसको माइनस कर लेंगे या निगेटिव डायरेक्शन से शो करेंगे। अब ये हर एक लूप के लिए किया जाएगा, ये भी ध्यान रखिएगा कि ये हर एक लूप के लिए किया जाएगा। अब यहाँ पे देखिए जैसे दूसरा रजिस्टर में जिस साइड से इंटर कर रहे हैं उसको पॉजिटिव ले लिया, इधर से निकल रही है उसको निगेटिव ले लिया, ठीक। इसी तरह से इधर से आकर के फिर बैटरी में निगेटिव से इंटर कर रही है तो उसको निगेटिव लिखेंगे और पॉजिटिव से बाहर निकले तो पॉजिटिव लिख लेंगे, ठीक। तो अब एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जब हम लोग मेश इक्वेशंस लिखेंगे, इसको हम लोग मेश इक्वेशन बोलते हैं, जिसके ऊपर जो मैंने अभी बताया नोड के लिए जो इक्वेशन लिखा था उसको नोडल इक्वेशंस बोलते हैं। मेश के लिए अगर कोई इक्वेशन लिखते हैं तो उसको मेश इक्वेशंस लिखते हैं हम लोग या लूप इक्वेशंस बोलते हैं, ठीक। अब देखिए जैसे कि इसमें हमको लूप ला लगाना है या कह सकते हैं कि किरचॉफ्स वोल्टेज ला लगाना है, तो कैसे हम लोग लगाएंगे। इसके क्रॉस वोल्टेज वी वन दिया हुआ है, हम लोग पॉजिटिव से इंटर कर रहे हैं तो हम लोग लिखेंगे प्लस वी वन। इसके क्रॉस वोल्टेज वी टू है, यहाँ भी पॉजिटिव से इंटर कर रहे हैं, इसको लिखेंगे प्लस वी टू। फिर आगे आकर के हम लोग इसमें माइनस से इंटर कर रहे हैं तो minus V equals to zero, ठीक। ध्यान रखना है कि हम लोग किस डायरेक्शन से इंटर कर रहे हैं। आप लोग चाहें तो इस लूप को उल्टा भी चला सकते हैं, जैसे कि मैंने क्लॉकवाइज चलाया हुआ है, आप लोग एंटी क्लॉकवाइज भी चला सकते हैं, इक्वेशन सेम आएगा, ठीक। इक्वेशन में सिर्फ चेंज इतना हो जाएगा, जैसे कि मैं अभी अगर इसको एंटी क्लॉकवाइज चला दूं ऐसे, इधर से ना लेकर के मैं इधर से ले लूँ, ठीक, तो मैं क्या लिखूंगा, हाँ इसे और ध्यान रखिएगा, जिस पॉइंट से हम चलेंगे उस पॉइंट तक रिटर्न भी होना है, ये नहीं कि यहाँ से चले और यहीं पे आके रुक जाएंगे, यहाँ से चले हैं तो यहाँ तक हमको रिटर्न भी लेना है, ठीक। तो देखिए जैसे कि मैं यहाँ से चला तो वी वन से चला प्लस वी टू यहाँ तक आया, फिर माइनस we करके फिर यहाँ तक मैं रिटर्न आया हूँ। इसी तरह से आप जब उल्टा चलेंगे तब भी आपको रिटर्न यहाँ तक आना होगा। तो देखिए मैं एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लगाता हूँ, पहले में क्या आया था ध्यान रखिएगा, पहले में देखिए आया था आपका V one plus V two minus V equals to zero, sorry V है तो इसको वी नॉट में कर देता हूँ, यहाँ पे वी नॉट कर देता हूँ तो आपको समझ में आ जाएगा। अब देखिए दूसरी तरफ से अगर हम लगाएं क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लगा के एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ऐसे घुमा लें इसको, तो क्या आ जाएगा। अगेन मैं मान लेता हूँ कि मैं ऐसे चलता हूँ तो मैं अब इधर से इंटर करूँगा पॉजिटिव सी से, तो लिखूंगा क्या वी नॉट माइनस, अब इधर आऊँ तो इसमें माइनस से इंटर कर रहा हूँ, वी टू माइनस, फिर से यहाँ से माइनस इंटर कर रहा हूँ, V one equals to zero. दोनों इक्वेशंस लिख सकते हैं, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं। आप देख पा रहे हो कि अगर इसमें माइनस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ऊपर वाला इक्वेशन आ जाएगा, ठीक। दोनों ही आप लिख सकते हैं, दोनों के सॉल्यूशन से सेम वैल्यू मिलेगी। तो इस तरह से हम लोग अप्लाई कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है यहाँ पे मान लीजिए कोई एक और नेटवर्क आ गया, मैंने यहाँ पे एक और रेजिस्टेंस लगा लिया, या मान लेता हूँ कि एक और बैटरी सोर्स भी मैंने लगा लिया, ठीक।
कोई मैंने सोर्स ले लिया यहाँ पे, अब इसका सिरा मैं पॉजिटिव इधर मान लेता हूँ, नेगेटिव इधर मान लेता हूँ, ध्यान से देखिएगा आप। अब इसमें जो करंट फ्लो करेगा वो इधर से इधर जाएगा, पॉजिटिव से नेगेटिव तरफ, ठीक। अब इधर करंट जो आ रही थी इधर आ रही थी, इसमें करंट इधर जा रही है। अब अगर इसमें करंट मैं I one मान लूँ, इसमें आई टू मान लूँ, तो ध्यान से देखिएगा इसमें अब इधर से इधर आए तो इसका ये सिरा पॉजिटिव बनेगा या माइनस बनेगा, लेकिन जब इधर से हम लोग चलेंगे तो ये सिरा पॉजिटिव बन जाएगा या माइनस बन जाएगा, ठीक। अब जब हम इसमें से इसमें लिखेंगे, यानी फर्स्ट लूप और सेकंड लूप के बीच में लिख रहे होंगे, यानी कि KVL हम फर्स्ट लूप में अप्लाई कर रहे होंगे, तो यहाँ पे जब हम वी टू की बात करेंगे तो यहाँ पे I one minus I two लिखना पड़ेगा हमको, क्योंकि देख पा रहे होंगे कि I one के जस्ट अपोजिट में क्या है, आई टू है, तो I one minus I two लिख रहे होंगे। लेकिन अगर हम लोग वही KVL सेकेंड लूप में लगा रहे होंगे तो यहाँ पे क्या होगा, हम लोग आई टू को इधर से मानेंगे तो I one इसके अपोजिट में जा रहे होंगे, तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, I two minus I one multiplied by V multiplied by R, जो भी रेजिस्टेंस होगा उससे तो वोल्टेज मिल जाएगा हमको वी टू। ये ध्यान रखिएगा कि अगर दो लूप आ जाता है तो ऐसे हम लोग यूज़ करेंगे। आगे अभी मैं नेक्स्ट लेक्चर में बात करूंगा, नेक्स्ट लेक्चर में जब मैं सॉल्व करूंगा तो आपको समझ में आ जाएगा चीज़ें कि कैसे हम क्या लिख रहे हैं, ठीक। तो ये हमारा Kirchoffs voltage law था, Kirchoffs voltage law को अप्लाई करने का तरीका, और इसमें हम लोग कैसे मतलब कि वोल्टेजेस को लिखते हैं। एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा कि अगर ये जो सोर्स आपका लगा हुआ है, अगर इसका वोल्टेज भी है तो इसमें जितने भी कंपोनेंट्स लगे हैं उन सबके अक्रॉस वोल्टेज का सम जो आएगा वो इसके बराबर ही आएगा, ये ध्यान रखिएगा। अगर इसके बराबर नहीं आ रहा है तो मतलब क्या है, एनर्जी कहीं लॉस हो रही है। और जो हमारा KVL है वो एनर्जी कंजर्वेशन लॉ को फॉलो करता है, मतलब एनर्जी का लॉस नहीं होना चाहिए, सारा का सम सेम आना चाहिए, ये भी ध्यान रखिएगा। तो यहाँ भी ये भी याद रखिएगा कि जो Kirchoffs voltage law होता है एनर्जी कंजर्वेशन लॉ को फॉलो करता है, ये याद रखिएगा क्योंकि ये भी पूछा जाता है कई बार वाइवा के दौरान। अब देखिए एक चीज़ और मैं बता दूं, अभी तक जो भी हम लोग सर्किट सॉल्व कर रहे थे यहाँ पे हम लोग पास रेजिस्टेंसेस होते थे या रजिस्टर्स लेते थे हम लोग, ठीक। सर्किट में रजिस्टर्स लगा होता था, रजिस्टर्स को लेकर के हम लोग सर्किट सॉल्व कर लेते थे। अब जो आगे हम लोग पढ़ेंगे, जैसे B.Sc लेवल पे जो आप लोग पढ़ेंगे इसमें, तो हम लोग रजिस्टर्स नहीं लेंगे, क्योंकि हो सकता है कि सर्किट में कैपेसिटर भी लगा हो, इंडक्टर भी लगा हो और एसी सोर्सेस लगे हों, डीसी सोर्सेस ना लग करके एसी सोर्सेस लगे हों। तो उस केस में सिर्फ और सिर्फ रेजिस्टेंस नहीं होता है, वहाँ पे इफेक्टिव रेजिस्टेंस जो होता है वो कुछ कैपेसिटर के कारण भी होता है, कुछ <clears throat> inductor के कारण भी होता है, और जो रजिस्टर होगा रजिस्टर के कारण तो होगा ही होगा। तो ये कई चीज़ें होती हैं। तो अब उस केस में हम लोग रेजिस्टेंसेस की बात ना करके इम्पीडेंसेस की बात करेंगे, ठीक। तो इम्पीडेंस होता क्या है, जनरली समझ लीजिए, होल टोटल सर्किट के कारण या जितने भी सर्किट कंपोनेंट्स लगे हुए हैं लूप में, उस टोटल सर्किट कंपोनेंट्स के कारण जो इफेक्टिव अपोजिशन क्रिएट होता है उसी को हम लोग इम्पीडेंस बोलते हैं। अब इफेक्टिव अपोजिशन में जो रियल लगा हुआ है रेजिस्टेंस वो तो अपोजिशन क्रिएट करेगा ही करेगा, तो, तो हमको पता होता है। लेकिन इंडक्टर और कैपेसिटर जो है वो कितना अपोजिशन क्रिएट करेंगे, इसको हमको पता करना थोड़ा सा मुश्किल काम होता है। यानी कि मुश्किल काम करने का मतलब हमको अल्टरनेटिंग करंट के सर्किट्स को सॉल्व करना पड़ेगा और वहाँ से हमको इम्पीडेंस की वैल्यू मिलती है, ठीक। तो यहाँ पे हम लोग करते क्या है कि जो हमारा इम्पीडेंस होता है, जनरली मान लेते हैं कि इसके दो पार्ट्स होंगे। इम्पीडेंस को जेड से दिखाते हैं हम लोग, इसको आर प्लस जे एक्स लिखते हैं। आर प्लस जे एक्स का मतलब आर जो है इसका रियल रेजिस्टेंस है, यानी कुछ सर्किट में जो रेजिस्टेंस लगा हुआ है एक्चुअल में वो अपोजिशन आर क्रिएट करेगा, और जो वर्चुअली क्रिएट कर रहे हैं अपोजिशन, वर्चुअली क्रिएट करने का मतलब एक्चुअल में वहाँ कोई रेजिस्टेंस नहीं लगा हुआ है, लेकिन तब भी वो अपोजिशन क्रिएट कर रहे हैं। जैसे इंडक्टर होता है तो इंडक्टर भी अपोजिशन क्रिएट करता है, ये कैपेसिटर है तो कैपेसिटर भी अपोजिशन क्रिएट करता है। तो एक्चुअल में वहाँ कोई रेजिस्टेंस नहीं होता, बट ये अपोजिशन क्रिएट करते हैं। तो जो हमारा इमेजिनरी पार्ट होता है उसको हम लोग जे एक्स से दिखाते हैं। तो कह सकते हैं कि जो टोटल इंपीडेंस होगा या टोटल अपोजिशन होगा वो real part plus imaginary part का सम होता है। तो जो इम्पीडेंस है वो कॉम्प्लेक्स क्वांटिटी है, ध्यान रखिएगा, मैंने लिख रखा है कि यहाँ पे कॉम्प्लेक्स क्वांटिटी है जिस जेड से दिखाते हैं, और इसका जो यूनिट होता है वो ओम ही होता है, ठीक। तो ये भी ध्यान रखिएगा इसका यूनिट ओम ही होगा। तो इम्पीडेंस एक कॉम्प्लेक्स क्वांटिटी है जिसमें रियल पार्ट होगा और इमेजिनरी पार्ट होगा, और दोनों का सम जो होगा वही इम्पीडेंस के बराबर होगा। अब <clears throat> और आगे बढ़ेंगे तो देखिए, जब Network Analysis की बात आती है तो एनालिसिस दो टाइप की होंगी, ठीक। और दो टाइप के एनालिसिस में क्या क्या होंगे, जैसा कि मैंने पहले ऊपर ही बताया कि हम लोग दो दो लॉज हैं हमारे पास किरचॉफ्स के, दोनों लॉ को लगा करके हम लोग एनालिसिस कर सकते हैं। तो पहला था Kirchoffs current law, दूसरा था Kirchoffs voltage law. अब Kirchoffs voltage law अगर हम लोग कहीं अप्लाई कर रहे हैं तो किसी मेश में अप्लाई करेंगे, तो आप लोग जानते ही हैं Kirchoffs voltage law अप्लाई कर रहे होंगे तो किसी न किसी मेश में अप्लाई करेंगे या किसी लूप में अप्लाई करेंगे। अब जब मेश में अप्लाई करते हैं तो हम लोग करते क्या है, वहाँ पे वोल्टेजेस के टर्म में लिखते हैं सारे कुछ को, रेजिस्टेंस और वोल्टेज के टर्म में लिखते हैं, यानी कि सबका वोल्टेजेस का सम लेते हैं। और वोल्टेजेस का सम लेते हैं तो जैसे V होता है किसके बराबर होता है, I इंटू आर के बराबर होता है। तो हम लोग करंट और रेजिस्टेंस के टर्म में लिखेंगे उसको, और यहाँ से क्या करेंगे, करंट की वैल्यूज को फाइंड आउट कर लेंगे। यानी कि जो हमारे मेश इक्वेशंस बनेंगे वो हमारे इम्पीडेंसेस और करंट्स के टर्म में बनेंगे, और वहाँ से हम लोग करंट की वैल्यू निकालेंगे इम्पीडेंसेस के टर्म में, ठीक। ये ध्यान रखिएगा, मेश एनालिसिस में जो मेश इक्वेशंस बनेंगे उनमें करंट्स के टर्म होंगे और इम्पीडेंसेस के टर्म होंगे। करंट और इम्पीडेंसेस के टर्म में से हम लोग करंट की वैल्यू निकालेंगे इन टर्म्स ऑफ इम्पीडेंसेस, ठीक। इसी तरह से जब आप लोग नोडल एनालिसिस करेंगे, <clears throat> नोडल एनालिसिस करने का मतलब वहाँ पे Kirchoffs current law लगाएंगे। Kirchoffs current law लगाएंगे तो वहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, वहाँ पे सीधे हम लोग आई की वैल्यू लिखते हैं, ठीक। अब आई की वैल्यू मतलब किसी नोड की तरफ अप्रोच करने वाली करंट और उससे अवे जाने वाली करंट, इन दोनों को आसा हम लोग लेते हैं। आई की वैल्यू क्या हो जाएगी?
वी अपान आर, या इसी को हम लोग लिख सकते हैं वी अपान जेड या ई अपान जेड भी लिख सकते हैं। जनरली हम लोग इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स की बात कर लेते हैं या ईएमएफ की बात कर लेते हैं तो ई अपान जेड भी लिख सकते हैं। अब यहाँ पे जो जेड है ये तो हमारा इम्पीडेंस था, लेकिन वन अपान जेड जो होता है वो वाई के बराबर लिखते हैं, उसको एडमिटेंस बोलते हैं हम लोग। तो एडमिटेंस पैरामीटर भी होता है। तो जनरली जो हम लोग <laughs> लिखेंगे यहाँ पे सिंपली कह सकते हैं आप लोग कि हम लोग वोल्टेज और इम्पीडेंस के टर्म में लिखेंगे। जो हमारे नोडल इक्वेशंस आएंगे वो वोल्टेज और इम्पीडेंस के टर्म में आएंगे, और वहाँ से हम लोग किसकी वैल्यू निकालेंगे, वोल्टेजेस की वैल्यू, किसके टर्म में, इम्पीडेंस के टर्म में, ठीक। या जनरली कहेंगे हम लोग वाई के टर्म में कैलकुलेट करते हैं वहाँ पे, तो एडमिटेंस के टर्म में निकालेंगे, लेकिन y equals to one upon Z होता है तो बाद में हम लोग पुट करके उसको वन अपान जेड करके इम्पीडेंस में कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक। ये भी ध्यान रखिएगा। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि जब आप लोग मेश एनालिसिस कर रहे होंगे तो वहाँ करंट फाइंड आउट कर रहे होंगे, और जब नोडल एनालिसिस कर रहे होंगे तो डिफरेंट डिफरेंट नोड्स पे आप वोल्टेज फाइंड आउट कर रहे होंगे, ठीक। तो ये हमारे कुछ बेसिक Concepts थे जिसको कि जानना बहुत ज़रूरी था आप लोगों को Network Analysis को पढ़ने के लिए। अब नेक्स्ट जो वीडियो लेक्चर होगा हमारा वो Network Analysis पे होगा। Network Analysis में पहले हम लोग टू मेश नेटवर्क को सॉल्व करेंगे, उसके बाद एन मेश नेटवर्क नेटवर्क को सॉल्व करेंगे। उसके बाद फिर कुछ सर्किट्स हैं जैसे कि पाई सेक्शन फिल्टर होता है या फिर पाई सर्किट्स होती हैं, टी सर्किट्स होती हैं, ठीक है, उसको टी नेटवर्क भी बोलेंगे, टी नेटवर्क, पाई नेटवर्क, उनको हम लोग सॉल्व करेंगे। टी नेटवर्क, पाई नेटवर्क को सॉल्व करने के बाद थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे तो हमको व्हीटस्टोन ब्रिजेस के बारे में सॉल्व करना है या व्हीटस्टोन ब्रिज को सॉल्व करके बैलेंसिंग कंडीशन फाइंड आउट करना है। उसके बाद कुछ सर्किट थ्योरम्स है या Network Theorems कर सकते हैं उसमें, जिसमें कि थेवेनिन्स थ्योरम आता है, नॉर्टन्स थ्योरम आता है, मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्योरम आता है। इन सारे थ्योरम्स के बारे में हम लोग बात करेंगे, ठीक। तो आज का वीडियो मैं यहीं तक रखता हूँ। नेक्स्ट वीडियो में पुनः मैं मिलता हूँ एक नए टॉपिक के साथ, जिसमें कि आप लोग मेश एनालिसिस के बारे में जानेंगे, मेश एनालिसिस और मेश एनालिसिस में <clears throat> टू लूप मेश एनालिसिस, ठीक। तो फिर आज के लिए इतना रखता हूँ, थैंक यू।